पाई का सवाल है, अक्सर कहा जाता है और हदीस है कि दूआ तकदीर को बदल सकती है, बहुत आसान टॉपिक है, आप लोग सिंपल टॉपिक याद करो, देखो यह इजी इजी टॉपिक है, क्या होता है, तकदीर दो टाइप की तकदीर है, एक है तकदीर मौलक, जिसे थैंग हांगिंग तकदीर बोलते हैं, मिसाल के तोर पर बच्चा मा के पेट में होता है, तो उसका रिस्क लिखायाता है, उसी तरह हम देखते हैं कि लेलत-ॉ-कद्र के रात में आने वाले साल के सारे फैसले नाजल होते हैं, अब आपको पता है, लेलत-ु-कद्र में नभी सभ अ साफ ऐलेशसेव ने हमें बताया, हदीशे हैं उस बारे में, तो आने वाले साल के फैसले नाजल होते हैं, तो यह जो है, यह कौन सी तक्दीर है, यह हैंगिंग तक्दीर. और एक तक्दीर वो है, जो लोह महफूज में हैं, जो confirm, fix तक्दीर है, दोनों में फर्द क्या है देखिए हम जो दौा पढ़ते है उसके न क्या है जो कुनूत पढ़ते है उसके न क्या है चलिए कुनूत के अंदर वर्ड्स है आप में से कौन बता सकता है जो तक्दीर के तालुक से तक्दीर बदलने के तालुक से आगे और ट्राइ गरिए इननका तक्दी फला युक्दा अलेक इससे पहले वकिना शर्रमा खदाईत आला जो तुने शर्र हमाई ले मुकदर किया है उस शर्र के उस शर्र से हमें बचा दे जो तकदीर में है में भाईयों कुरान और हदीस में कई एविडिंस है कि ये जो तकदीर है तकदीर मौला की बदलती है लेकिन वो तकदीर जो लोहे महफूज में वो नहीं बदलती है अच्छा भी यहां पर क्या है मिसाल के तौर पर कोई चीज जो नहीं हुई वो भी होती तो क्या होता जो नहीं हुई वो अगर होती तो क्या होता एक आदमी एक मोड पर आकर उसने गुना का रास्ता ले लिया अगर नहीं लेता तो क्या होता वो मोड पर आकर उसने दुआ कर लिया ल्ला से अगर वो दुआ नहीं करता तो क्या होता तो अल्ला के इल्म में सब कुछ है اللہ تعالیٰ کا علم इतना perfect है कि जो नहीं हुआ वो भी होता तो क्या होता अल्ला के इल्म में वो है तो यहां जो है यह जो तकदीर मौलक है यह आने वाले साल में क्या होने वाला है रिस कितना मिलने वाला है वो रिस बढ़ सकता है आपको कई हदीसे मिलेगी में द्या से चेंज होती है उसी तरह सभी बखारी की हदीस है मन अभा अन्यूबसत 110 notable वी म उमरही जो पसंड करता है कि उसकर माल में अज़ाफा हो तुमें से कोई अगर पसंड कर रहा है अगर तुमें अच्छा लगता है कि माल बढ़े अगर तुम्हें अगर तुम्हें पसंद है कि माल बढ़ जाए या उम्र बढ़ जाए उसे चाहिए कि रिष्टेदारी अच्छी रखे सभी बुखारी की ठीज़ सुन लो में भाई आप में से जो लोगों को अच्छा लगता है है कि आपकी जितनी भी रिस्क मिलना आने वाले साल में या आपका माल जो आनाव है तके पास थो बढ़ जाए तो रिष्टेदारी अच्छी रखो अब यक आदमी है उसको आने वाले साल में एक लाग का र्सक मिलने वाहाugerा था डोटल लेकिन उसने रिष्टदारी अच्छी रुखी, हदीश सुनी, जाके रिष्टदारों को फोन किया, मिलने गया, खेरियत बुचा, बिमार हो, कैसे हो, मदद किया तो उसका रिस्क एक लाक से पांच लाक हो गया हाँ अब यह रिस्क उसके मिलना था एक लाक, लेकिन वह पांच लाक हो गया, लेकिन अल्ला को मालुम है, के अगर वह यह नहीं करता तो क्या होता समझ जा तो Allah का इल्म पर्फेक्ट है लेकिन ये तकदीर के तालग से जो बदलने के तालग से सारी चीज़े हैं वो मौलग है हाँ लोहे महफूज में जो है जो पचास हजार साल पहले आसमान जुमीन के बनने के पचास हजार साल पहले से है वो तकदीर वेज़ फिक्स्टेव बदेन तीग